अगर आप दिन रात मेहनत में लगे रहते हैं और इसके बावजूद भी आपका बिजनेस सही से नहीं चल रहा, पैसों की हमेशा तंगी रहती है तो इसका एक कारण आपकी जमीन भी हो सकती है वास्तु शास्त्र के अनुसार जिस जमीन पर आप व्यावसाइक प्रतिष्ठान है और अगर वेह जमीन दोशपूर्ण हो तो आपकी मेहनत और योगता के अनुसार लाब नहीं मिलता है इसलिए व्यावसाय या फेक्ट्री स्थापित करने से पहले इस तरह से जमीन की अच्छी तरह जाच परग कर लें वास्तु विज्यान के अनुसार ऐसी जमीन पर फेक्ट्री लगानी चाहिए जहां की जमीन में नमी हो शुष्क, भाउंजर और कटी फटी जमीन फेक्ट्री के लिए अच्छी नहीं होती है ऐसी जमीन में फेक्ट्री लगाने से बार-बार परिशानी आती है जिस जमीन पर फेक्ट्री स्थापित करने जा रहे हैं उसका आकार भी काफी मायने रखता है व्याव साइक प्रतिष्ठान के लिए वर्गाकर और आयाताकर जमीन शुग होती है ऐसी जमीन जो आगे से चौड़ी और पीछे से संकरी होती है अत्वा जिस जमीन का उत्तर पूर्वी भाग बढ़ा होता है व्याव साइक प्रतिष्ठान के लिए लाब प्रध होती है अन्य आकार की जमीन व्यवसाय के लिए हानी प्रध होती है व्याव साइक लाब की द्रिष्टी से पूर्वत्तर दिशा में मुख्य दरवाजा उत्तम होता है पूर्वत्तर दिशा में मुख्य दर्वाजा बनाने में परिशानी हो तो इशान कोन में मुख्य दर्वाजा बनवा सकते हैं इससे कर्मचारियों के साथ अच्छे संबंद बने रहते हैं जिससे उनका पूरा सहयोग प्राप्त होता है वास्तू विज्ञान के अनुसार अगने ये मुखी द्वार विवसाय के लिए अच्छा नहीं होता है इस से बार-बार बाधाओं का सामना करना पड़ता है कर्मचारियों के साथ मनमुटाव बना रहता है